हेलो स्टूडेंट, आज मैं आपको क्लास इलेवेंथ की exercise 9.3 chapter 9 sequence and series की एक्सरसाइज 9.3 के क्वेश्चन 10 टू 13 कराने जा रही हूँ। ध्यान से देखेंगे बेटा, ये हमारी जीपी सीरीज है। Find the sum of the indicated terms of the terms of the geometric progression x, x की क्यूब, एक्स की power five to n terms where x is not equals to plus minus one. हमसे क्या कहा है क्वेश्चन में कि हमें ये सीरीज दे रखी है, देखो एक्स की क्यूब, एक्स की फाइव, एक्स की power seven to n terms तक। अब आपसे कहा है कि इसकी हमारे को सम निकाल के दो, कहाँ तक का, एन टर्म्स का। तो हमारी जो फर्स्ट टर्म होती है वो ए होती है, तो ए कितनी आ गई हमारी, एक्स की क्यूब हो गई। रेशो हमारा क्या होता है, एक्स की पावर फाइव आगे वाली टर्म में से पीछे वाली टर्म माइनस कर देते हैं, डिवाइड कर देते हैं, माइनस ए पी में करते हैं, डिवाइड कर देंगे तो ये हमारी क्या आ गई, रेशो आ गया हमारा एक्स का स्क्वायर हो गया। अब हमारे पास फॉर्मूला क्या होता है बेटा, दो फॉर्मूले होते हैं, अगर रेशो वन से छोटा होगा तो अलग फार्मूला है और अगर रेशो वन से बड़ा है तो अलग है। तो यहाँ पर हमें एक्स को बस इतना बोला है प्लस माइनस वन नहीं है, इसके अलावा वन से छोटा भी हो सकता है, वन से बड़ा भी हो सकता है। तो हम वन से छोटा लेके चलेंगे तो S N is equal to क्या हो गया, ए वन माइनस आर की पावर एन अपान में वन माइनस आर. हम आर लेस देन वन लेके चल रहे हैं। ए की वैल्यू कितनी है हमारी, एक्स की क्यूब और ए वन माइनस एक्स की स्क्वायर। देखो आर कितना है हमारा, एक्स स्क्वायर है और इसकी पावर एन, तो एक्स की पावर टू एन अपान में वन माइनस एक्स स्क्वायर। तो ये हमारा क्वेश्चन कंप्लीट होता है बेटा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, हमसे पूछा है अब की बार इवेल्युएट करना है हमें समेशन का साइन है ये, summation k is equal to one ten to eleven two plus three की पावर के। अब हमने क्या करा, यहाँ पर के की वैल्यू कहाँ से कहाँ तक है बच्चों, वन से लेकर इलेवन तक, यानी कि k one two three up to eleven terms तक है। तो हमने इसको ऐसे करके लिख लिया, वन से इलेवन टू प्लस थ्री की पावर के, तो टू प्लस थ्री की पावर वन, के की जगह वन रखा, टू प्लस थ्री की power two, two plus three की power three up to two plus three की पावर इलेवन। ठीक है, तो हमने इस, इसको दो सीरीज करके बना लिया। देखो टू टू टू, यहाँ ये कहाँ तक है, इलेवन तक। तो हमने एक सीरीज लिखी two plus two plus two कहाँ तक है बच्चों, ये इलेवन टर्म्स तक, प्लस थ्री थ्री का स्क्वायर अप टू कहाँ तक है ये, थ्री की पावर इलेवन तक। अब हमने देखो ये two plus two four plus two six plus two eight, तो ऐसे कहाँ तक आएंगे, इलेवन तक। तो हमने टू की मल्टीप्लाई इलेवन तक कर दी, तो यहाँ से यहाँ तक का सम तो हमारा निकल गया बच्चों। अब हमारी बची ये वाली सीरीज, तो three plus nine plus twenty seven ये कहाँ तक है हमारे इलेवन टर्म्स तक। तो ये तो ट्वेंटी टू हो गया। यहाँ पर देखो ये हमारी फिर से जीपी बन गई है, इससे इसको डिवाइड करेंगे थ्री आएगा, ट्वेंटी सेवन को नाइन से डिवाइड करेंगे तो थ्री आएगा। तो फॉर्मूला देखो रेशो हमारा थ्री आ रहा है, यानी वन से बड़ा आ रहा है, तो हमने इसमें वन से बड़े वाले का फॉर्मूला लगा दिया। ए हमने रखा थ्री आर की पावर एन यानी कि थ्री की पावर हमें कितना निकालना है बच्चों? इलेवन। तो थ्री की power eleven minus one upon में थ्री माइनस वन। तो ये ट्वेंटी टू प्लस में ये थ्री, ये थ्री माइनस वन टू हो जाएगा और थ्री की पावर इलेवन माइनस वन। तो ये थ्री की पावर इलेवन बहुत ज़्यादा बड़ी है तो हम इसको सॉल्व नहीं करेंगे, इसको क्वेश्चन को हम यहीं तक छोड़ते हैं। देखो अब क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है हमारा, the sum of the first three terms of GP is thirty nine upon ten and their product is one. ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बच्चों, एच बी एस सी और सी बी एस ई दोनों में बहुत बार आता है ये। तो हमारे पास तीन टर्म्स जीपी की हैं जिनका जो सम है वो क्या है, थर्टी नाइन अपॉन टेन है और उनका जो प्रोडक्ट है वो वन है। तो हमें क्या निकालना है, कॉमन रेशियो निकालना है, ठीक है, common ratio of the term. तो थ्री टर्म्स ऑफ जीपी क्या आ गई हमारी, ए अपॉन आर, ए और ए आर। देखो हम इस टाइप से मानेंगे, जब हमें प्रोडक्ट वन दे रखा होता है तो हम इस टाइप से जीपी मानेंगे, ए अपॉन आर, ए और ए आर। हम ऐसे भी मान सकते थे ए, ए आर और ए आर का स्क्वायर, लेकिन जब प्रोडक्ट वन दे रखा हो तब हमें इसी टाइप से माननी होती है, ए अपॉन आर, ए और ए आर। तो इन सब का प्रोडक्ट हमें वन दे रखा है, देखो A by R multiply A multiply A R, तो ये हमारा वन हो गया। तो ये इससे बेनिफिट हमें क्या होता है, डायरेक्ट हमारी ए की वैल्यू निकल जाती है। आर से आर हमारा कट जाएगा, देखो ये वाला जो आर है ये हमारा कट गया, इससे ये वाला कट गया, तो ए की क्यूब क्या आ गया, A into A into A की क्यूब वन आ गया। तो ए की वैल्यू हमारी कितनी आ गई बच्चों, ए की वैल्यू आ गई हमारी वन। अब इन सब का जो सम है, हमें सम कितना देखा थर्टी नाइन अपॉन टेन, तो A upon R plus A plus A R का sum thirty nine upon ten. A की जगह मैंने वन पुट किया तो one by R plus one plus A की जगह अब वन पुट किया, R is equal to thirty nine upon ten, तो one upon R plus R ये कितना हो गया हमारा, देखो thirty nine upon ten plus one को हम उधर ले गए तो ये माइनस का वन, एलसीएम ले लिया तो one plus R square upon में यहाँ तो आर हो गया, यहाँ पे हो गया thirty nine minus ten upon में टेन। अब हमने क्रॉस मल्टीप्लाई करी तो यहाँ पे तो ten plus ten R square और यहाँ पे हमारा ट्वेंटी नाइन बचेगा बच्चों, तो ट्वेंटी नाइन की मल्टीप्लाई are से करी ट्वेंटी नाइन are, इसको अरेंज कर लिया टेन आर स्क्वायर ये इधर ले आए माइनस का ट्वेंटी नाइन आर प्लस में टेन। इसके बाद हमने इसके prime factor middle term split factor किए तो टेन टेन जा हंड्रेड, हंड्रेड के ऐसे फैक्टर की ट्वेंटी फाइव आ जाए तो हमारा क्या आ जाएगा ट्वेंटी फाइव फोर जा हंड्रेड, तो हमने ten R square minus twenty four five R minus में फोर आर प्लस में टेन, इन दोनों में से कॉमन निकाला फाइव आर तो क्या बच गया टू आर माइनस फाइव, इन दोनों में से कॉमन निकाला माइनस का टू तो यहाँ आ गया टू आर, यहाँ बाहर माइनस है तो अंदर का साइन चेंज हो गया टू आर माइनस फाइव, तो टू आर माइनस फाइव और five R minus two is equal to zero, तो आर की दो वैल्यूज आ गई बच्चों फाइव अपॉन टू और टू अपॉन फाइव। अभी हमें तो सीरीज निकालनी है, देखो सीरीज निकालने के लिए हमें क्या common ratio and the terms निकालनी है हमें। तो हमारी रिक्वायर्ड टर्म्स देखो, जब हमारा ए की वैल्यू वन है, आर की दो वैल्यू निकली है तो ए की ए की वैल्यू है, तो ए तो वन हो गया और आर क्या है हमारा फाइव अपॉन टू। ए की जगह वन रखा, आर की जगह रखा फाइव अपॉन टू पर चला गया, ए की जगह वन, वन इंटू आर की जगह फाइव अपॉन टू, तो ये कितना आ गया टू बाई फाइव, वन और फाइव बाई टू। एक तो ये तीन टर्म्स आ गई बच्चों हमारी। और जब हमारा ए जो है हमारा वन है और आर हमारा टू बाई फाइव है, फिर इस वाले में रखा तो ए हमारा वन, ये हमारा टू बाई फाइव, ये वन और ये वन इंटू में आर की जगह टू बाई फाइव, तो आ गया फाइव अपॉन टू, वन और टू बाई फाइव। तो ये क्वेश्चन हमारा कंप्लीट होता है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बच्चा, अच्छे से करना। और अगर समझ में ना आए तो मुझे कमेंट में ज़रूर लिखना कि क्या पार्ट समझ में नहीं आया। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है बेटा हमारा, how many terms of GP three three का स्क्वायर थ्री की cube are needed to give the sum of one twenty. यानी कि हमारी आ, कितनी टर्म्स का जो ये हमें जीपी दे रखी है थ्री थ्री का स्क्वायर थ्री की क्यूब, इसमें कितनी टर्म्स को हम ऐड करेंगे तो हमारा सम क्या आ जाएगा, वन ट्वेंटी आ जाएगा। तो ये हमें सम दे रखा है। तो ए हमारा क्या है, फर्स्ट टर्म ए क्या है हमारा थ्री हो जाएगा, आर क्या है हमारा थ्री का स्क्वायर अपॉन में थ्री यानी कि थ्री आ जाएगा। एस एन यानी टोटल टर्म्स का सम हमें कितना देखा है वन ट्वेंटी, एन हमसे पूछा है। अब रेशो हमारा आर वन से बड़ा है तो हमने ये फॉर्मूला लगाया S N is equal to A R की power N minus one upon में R minus one. S N की जगह हमने वन ट्वेंटी रखा, ए की जगह थ्री, आर की जगह भी थ्री, थ्री की power N minus one upon में थ्री माइनस वन। तो थ्री माइनस वन कितना आएगा बच्चों, टू आ जाएगा, वो मल्टीप्लाई में जाएगा और जो ये वाला थ्री है वो कहाँ आ जाएगा डिवाइड में, इज इक्वल टू थ्री की पावर एन माइनस वन। तो फोर्टी मल्टीप्लाई टू कितना आ गया एट्टी, माइनस का वन बच गया यहाँ थ्री की power N minus one, minus one को इधर ले आए तो eighty one is equal to three की पावर एन, और यहाँ पे एट्टी वन क्या होता है थ्री की power four is equal to three की पावर एन, तो एन की वैल्यू कंपेयर करेंगे तो फोर आ जाएगी। ओके बाय गाइस, अगर आपको कुछ प्रॉब्लम है तो मुझे कमेंट में ज़रूर लिखें और वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। बाय बच्चों।